वोसिक डिसाइडिंग फैक्टर हो सकता है रात में मैदान पर रोमान चक्वाहॉल, दोनों कप्तान टॉस के लिए तैयार हेड्स के लिए गए हैं, और ये हेड्स है ये पहले गेंद बाजी करेंगे और शुरुआत में ही विकेट्स लेने का प्रयास करेंगे फैल्डिंग टीम मैदान में दोनों शुरुआती बल्ले बास खेलने के लिए मौका ही नहीं देना चाते ये इन बास लिकेट के दूसरी तरफ से बॉलक, फैल्डर मैदान में जा रहे हैं खेल दिया सीधा फैल्डर के हाथों में सुरुआती कामयाभी में फैल्डिंग यूनिटे काफी मदद की पॉल किया बल्ले बास आउट इस चिपकू विकेट पर भरपूर लाब ले रहे हैं और अत्याथिक रिवर स्विंग मिल रही है परफेक्ट दिलिवरी और बैट्स बैन पूरी तरह थोका खा गए पहली गेन पर विकेट खोया एक अजीब निरने लिया है बैटिंग कैप्टन ने पारी के शुरुवात में ही एक लोवर ओडर बैट्समेन को उपर खेलने मेजा है और ये आउट क्लीन बोल्ड एक के पीछे ये खोई उन्होंने एक और विकेट गेन पास है ट्रिक पे है बल्ले बाजों के लिए कोई जगा नहीं बहुत शानदार डिलिवरी गेन सीधा अंदर भुसी और बेल से ठकराई नियंतरन खोबैट एक गेन पर अपना नतीज़ा फाइट बाल अब इसे अंतक रहकर इस पास गेन सीधा फील्डर के हाथ में मानो कह रहे हो आईए आपी का इंतजार था बल्ले बाज निराशा पूरवक वापिस जाते हुए नया बल्ले बाज अब बाले का आउट और चेश्न का माहौल फिल्डिंग यूनिट वे और गेन पास को मिली आज की पाचवी विकेंड सबर्दस प्रदर्शन लगता है अपने टीम गुटने पर आए और स्वीप कर दिया है बॉलर को अब आप प्रीज की और टाइप लगाई है क्या यह आउट है बेल जल उठी काफी करीब ही मामला हो सकता है अब आप लगता है अगर बलब केंड की पिछ पर आयो रोडा दिया उन साइड की तरफ गेंड की तो ऐसी की तैसी करके रख दी उठा दिया मैदान के उपर से चारन के लिए क्या गर्मा गरम शुरुआत हुई है पहली गेंड पे हिचो का जड़ दिया गेंड की पिछ पर आयो रोडा दिया उन साइड की तरफ बॉलर का निराशा जनक प्रदर्शन गेंड के साथ नहीं चल पा रहे है बहुत सुन्दा स्वीप गेंड फील्ड को चीरते हुए निकल गई इस बेल में अच्छा ताल मेल बनाने में काफी संखर्श करना पड़ रहा है आगे बड़े और ये शॉट सीधा स्टेंड के अंदर गेंड की पिछ पर आयो रोडा दिया उन साइड की तरफ गेंड बास द्वारा दुर भागे पूंड गलती अंपायर ने बैटिंग टीम के लिए नो बोल करा दी हो रहे है पाउंडरीस की पर साथ सीधा और ऊचा खेला विधवन सक बल्ले बाजी इस गेंड के साथ हुई टाटा बाई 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 अंतिम गेंड पर लगा चौका एक महंगा ओवर जिसकी भरपाई करने के लिए गेंड बाजी टीम को अच्छी खासी महनद करने खिचा के मारा है उचा मारा है डाट घुमाया जोर से स्क्वेर की तरफ लगता है बहुत बाउंडरी तक जाएगी ओ चली गई चार रन गेंड को भेजा है हवा के रास्ते से आफसाइट बाउंडरी की ओर उमदा टाइमिंग क्या ये बाउंडरी की है ट्रिक होगी बहुत सुन्दर स्वीप गेंड फील्ड को चीरते हुए निकल गई इस स्पेल में अपनी लाइन और लेंद पर नियंतरण नहीं रख पा रहे है और ये लगाया अपना ही जात किया हुआ हेलिकॉप्टर शॉट काफी खराब स्पेल जाता हुआ इनको गेम में वापस आना चाहिए और कुछ विकेट्स लेने का प्रयास करना चाहिए बल्ले बास की गलती फील्डर की खुशी चलिए वापस ये गिरी पारी की पहली विकेट्स इसको अपना बेसिक गेम खेलना चाहिए और अपनी विकेट्स नहीं गवानी चाहिए कुआ हवाई फायर लगा दिल को मोहलेने वाला हेलिकॉप्टर शॉट फोवर को समाथ किया चोके के साथ ये इन सीधा विक्टो के अंदर बहुत अच्छी डिलिवरी नए बल्ले बास आते हुए इनको टीम प्लैन के मुताबिक खेल कर पारी को समभना होगा ये किया हवाई फायर क्या ये इनको महंगा पड़ेगा सीधा लंबा के लाए डाउन दे ग्राउंड चार रन के लिए गेन जा रही है लगता है गेन बास को कुछ संदेश देना चाहते हैं पहली गेन पे ही चोका ये लगाया बल्ले बास ने सुन्दर स्वीप विजेता टीम का क्या प्रदर्शन रहा इस परिणाम से वे बेहत खुश होंगे आज के मैन अव दा मैच ने तो जंडे गार दिये गेन से किया एक विश्वस तरिये प्रदर्शन प्रदर्शन